हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं फिलाटेक्स इंडिया की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो एज इन फिलाटेक्स में आप देख रहे हो कि स्टॉक में मोमेंटम बहुत सही चलते हुए नजर आ रहे हैं। स्टॉक में लास्ट सेशन में सात से दस परसेंट का मूव था, ट्वेंटी मिलियन का वॉल्यूम था और स्टॉक में जो फॉर्मेशन बन रही है वो कुछ एज ऑफ ये ट्रेंड लाइन है बाइक रिजेक्शन फेस कराती है ऊपर के लेवल पे, और यहाँ पे सेम एज इट इज़ यही trend line specifically resistance face कराया है सिक्सटी एट के अराउंड और कुछ प्रॉफिट बुकिंग रही है। नीचे अगर आप इस दिशा में देखते हैं तो यहाँ पे कुछ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हैं अपने। ओवरऑल ईएमए के अकॉर्डिंग स्टॉक बुलिश है, तो यहाँ पे स्टॉक आ रहा है अब नियर breakout. क्यों वजह है? बिकॉज आरएसआई जब स्टॉक का चेक करते हैं तो यहाँ पे already EMA crash sorry moving average cross कर चुका है और बुलिश है। गैपिंग काफ़ी है आरएसआई में, यहाँ पे 63 के अराउंड पे यहाँ पे काफ़ी गैपिंग है। सेम एज विद अगर वीकली टीएफ पे सेम स्टॉक को आप देखते हैं तो यहाँ भी मूविंग एवरेज क्रॉस हो चुका है और ऊपर की दिशा में चलने के लिए बहुत ऊपर की अभी मूव आ सकते हैं बिकॉज यहाँ 60 के आसपास ट्रेल कर रहा है, तो नियर breakout है और मल्टीपल कंफर्मेशन दिख रहे हैं बिकॉज मंथली टीएफ भी फाइनली क्रॉस ओवर कर चुका है, तो अब स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है। तो अगर यहाँ पे breakout होता है आने वाले एक दो सेशन में तो स्टॉक को breakout देना होगा इस लेवल का और 68 के बाद स्टॉक में एक अच्छा मूव आएगा। target जो आपके आने वाले हैं वो अपने रहेंगे यहाँ पे 72 के अराउंड। 72 के बाद फर्दर नेक्स्ट target आएगा यहाँ 75। इसके पहले कुछ यहाँ पे रेजिस्टेंस ज़रूर देखने को मिलेगी आपको 70 के अराउंड, बिकॉज यहाँ पे रिटेस्टिंग होगी निकलने के बाद, तो ये कुछ इस जोन को सस्टेन करना चाहिए, तो फिर ये सारे target आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगे। ई एम एस के अकॉर्डिंग देखें तो सपोर्टिव है ई एम ए और रिसेंटली ही बुलिश हुआ है यहीं से, तो काफ़ी स्टॉक करेक्टेड भी है बिकॉज जो रिसेंट का फॉल था यहाँ से करेक्ट हो चुका है इधर तक और स्टॉक अब रेडी हो रहा है अप ट्रेंड के लिए। तो आने वाले दिनों में अगर ये breakout देता है स्टॉक तो ये स्टॉक आपको ऑब्वियसली ऊपर की दिशा में अगर बात करते हैं तो 80 तक के target तो फिलहाल निकल के आ रहे हैं, तो यहाँ पे 22% के रिटर्न तो ये आपको दिखाई सकता है भाई। उसके ऊपर अगर चलता है तो फिर ये 90 के अराउंड चलेगा, 90 और 100 के लिए, तो फिर ऊपर ये आपको फिर 40% के अराउंड के target डेफिनेटली दिखाने वाला है। जो भी रहेगा यहाँ breakout के बाद मूव रहेगा। तो फिर बाय फिलहाल बाय करने के लिए अगर आप इसको बाय करने का सोच रहे हैं तो वन आर टी एफ के अकॉर्डिंग कूलिंग हो चुकी है आर एस आई में, थोड़ी कूलिंग और मांगेगा ये अभी बिकॉज वन आर टी एफ पे ओवरबॉट टेरिटरी में अभी भी ट्रेल कर रहा है, तो यहाँ पे जो भी कूलिंग रहेगी थोड़ी बहुत, और अगर स्टॉक इसी जोन में कंसोलिडेट कर रहा है तो यहाँ कहीं पे एक स्ट्रॉन्ग बाय आपकी बन सकती है इस जोन के करीब। तो इसमें अगर आप बाइंग करना चाहते हैं इस जोन के करीब इसको देख सकते हैं, अगर सस्टेन कर रहा है 65 के लेवल्स, बिकॉज यहाँ से ऊपर की दिशा में आपको जो target दिखेंगे शॉर्ट टर्म मूव रहेगा यहाँ पे 6% का वेरी वेरी शॉर्ट टर्म, इसके बाद breakout होगा तो फिर और अच्छा चलना चाहिए।
तो एक अच्छी एंट्री यहाँ कहीं बन सकती है इसमें। और अगर यहाँ पे ये लेवल टूट जाता है तो क्या, तो फिर स्टॉक में ये breakout फेल है, मतलब ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग तो आई है और यहाँ पे 65 का लेवल टूट रहा है तो यहाँ पे पुल बैक आएगा। बट इसका मतलब breakout फेल होने का मतलब ये नहीं है कि भाई स्टॉक नीचे ही पड़ा रहेगा, बिकॉज स्टॉक में मल्टीपल कंफर्मेशन बन रहे हैं कि इस बार breakout देगा और शॉर्ट टर्म के लिए ये बियरिश ट्रेंड लेगा यहाँ कहीं पे। जो भी अच्छे मूव आएंगे 68 के बाद आएंगे, तो इसको अगर कोई बाय करने के लिए सोच रहा है तो यहाँ कहीं पे जोन के आसपास एक्यूमुलेशन कर सकता है और ये रेडी हो रहा है स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छे मूव के लिए, जो कि आपको स्विंग दिला सकता है फॉर अ मंथ का एक अच्छा बुलिश। स्टॉक के जो रिसेंट नतीजे थे, अगर यहाँ क्वार्टरली रिजल्ट देखें तो 1054 CR की सेल्स थी जो कि लास्ट टाइम से थोड़ी कम थी, 1069 के अराउंड थी। एक्सपेंसेस 991 थे, लास्ट टाइम 1025 थे। और यहाँ पे अदर इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें तो 63 रहा, लास्ट टाइम 45, तो एबिटा मार्जिन्स काफ़ी अच्छे हो गए। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं तो 44 का रहा है, लास्ट टाइम 24 था। नेट प्रॉफिट 32 CR का रहा है, लास्ट टाइम 18 था। तो EPS भी बढ़ के 0.73 हो गया, काफ़ी सही रहा है। दूसरी तरफ अगर आप जाते हैं इन्वेस्टर्स में तो एफ आई ने स्टेक थोड़े से कम किए, बट एफ आई में स्टेक यहाँ पे एल्म पार्क फंड के और हाइपनॉस फंड और सेम एज डी आई में भी एल्म पार्क और हाइपनॉस और कोटक महिंद्रा है। तो डी आई में स्टेक एज इट इज़ हैं जो रिसेंट के क्वार्टर में थे मार्च में। एफ आई में हल्के से कम है बट सही है। रिजल्ट भी कंपनी के अगर देखें तो वो भी सही अपने आ रहे हैं और प्रॉफिटेबल रहा, हालांकि सेल कम रही है बट कंपनी के रिसेंटली क्वार्टर भी सही है। आर ओ सी यहाँ पे 12.5% के आसपास चल रहा है और सही है। पीर कंपैरिजन अगर देखते हैं तो कंपनी काफ़ी अच्छा टक्कर दे रही है आर ओ सी में ग्रेसिम इंडस्ट्रीज़, बॉम्बे डाइंग को, साथ ही साथ यहाँ पे सेंचुरी, एनका, इंडोरामा, इनको अच्छा कंपटीशन देते हुए नजर आ रही है। तो अगर फंडामेंटली फाइनेंशियली देखें तो कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है और आर ओ सी के मतलब से अगर देखते हैं तो स्टॉक आने वाले समय में अच्छा चल सकता है। दिस इज़ द रीज़न इस स्टॉक को आज कवर किया है। और यहाँ पे मोमेंटम बन रहा है स्टॉक में, तो breakout अगर देता है 68 का तो आपको पता है target बहुत अच्छे आने वाले हैं। जो भी यहाँ पे मूव बनेंगे, breakout का रिटेस्टिंग होगी तो वहाँ भी एंट्री ली जा सकती है, या फिर नीचे अगर पुल बैक बना रहा है कुछ तो वहाँ भी दो एंट्री रहेंगी। फिलहाल इस, इस जोन के आसपास मत देखिएगा। तो आई होप यहाँ पे मैंने फिलाटेक्स इंडस्ट्रीज़ में सारी चीज़ें अच्छे से कवर कर दी हैं, क्या मूव रहेगा, कैसा क्या चलेगा। एक चीज़ और बता दूं, मैं लाइव सेशंस भी लेता हूँ मार्केट आवर में सुबह 10 बजे से और शाम 9 बजे रोज़ ही लाइव सेशन होते हैं और यूट्यूब पर स्ट्रीम होते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव सेशन में आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो ज्वाइन जरूर करिएगा, अपनी Queries क्लियर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.